तो इस वीडियो के अंदर हम लोग सीखने वाले हैं कि किसी भी गाने को FL Studio Mobile के अंदर कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं और किसी भी गाने का बीपीएम कैसे चेक किया जाता है और किसी भी गाने का background music जो होता है उसको हम लोग कैसे हटा सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग यही सीखने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अपने FL Studio Mobile को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद से कुछ इस प्रकार से FL Studio Mobile open होगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ प्लस के आइकन पर न्यू पर क्लिक करेंगे, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं न्यू पर क्लिक करेंगे और एम्प्टी पर और यहाँ पर कंटिन्यू और उसके बाद से ओके। ओके करने के बाद से आप देख सकते हैं सबसे पहले कि यहाँ पर FL Studio Mobile का एक नया प्रोजेक्ट ओपन हो चुका है। तो सबसे पहले जिस गाने को हम लोग इंस्टॉल करने वाले हैं, ठीक है, तो उस गाने के सबसे पहले उस गाने का बीपीएम हम लोग चेक करेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस FL Studio से बाहर आ गए। बाहर आने के बाद से किसी भी गाने का बीपीएम चेक करने के लिए एक एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल करना होगा। उस एप्लीकेशन का नाम है क्रॉस डीजे। ये आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा, तो वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। यही एप्लीकेशन है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो सिंपली इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद से ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद से आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने कुछ गाने को अपलोड करके रखा है बीपीएम चेक कर, करने के लिए, ठीक है। तो इस प्रकार से यहाँ पर आप लोग अपलोड कर सकते हैं। तो अपलोड करने के लिए कोने पर आपको दो प्लस के आइकन दिखाई दे रहे हैं, तो किसी भी प्लस के आइकन पर क्लिक करके आप लोग किसी भी गाने का बीपीएम चेक कर सकते हैं। तो चलिए हमने इस प्लस के आइकन पर क्लिक किया। प्लस के आइकन पर क्लिक करने के बाद से आपको थ्री डॉट पर क्लिक कीजिएगा और उसके बाद से आपको यहाँ पर फाइल एक्सप्लोरर नाम का एक ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक करना है। जस्ट आप उस पर क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार से ओपन होगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको जहाँ पर भी आपने एम पी थ्री गाने को डाउनलोड करके रखा है उस फाइल के अंदर आपको चले जाना होगा। तो चलिए मैं अपने डाउनलोड में गाने को डाउनलोड करके रखा हूँ और ब्राउज़र में मेरा सॉन्ग है। तो यहाँ से मैं जिस भी गाने को रिमिक्स करने वाला हूँ उस गाने को मैं क्या करूँगा, लोड कर लूँगा। तो चलिए मैं यहाँ से कोई एक गाने को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो, तो जैसे कि मुझे इस, इस गाने को, ये वाला गाना है, इसको मुझे इसके गाने का बीपीएम चेक करना है और इसको मुझे रिमिक्स करना है। तो सिंपली इस गाने पर मैं क्लिक करूँगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद से आपका गाना जो है यहाँ पर लोड होगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं शुरू से लेकर यहाँ तक आपका ये गाना लोड होगा। लोड होने के बाद से इस गाने का जो बीपीएम है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस गाने का जो बीपीएम था, यहाँ से मैं ज़्यादा बढ़ा दिया, इस गाने का जो बीपीएम है वो है 140, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं।
तो इसको मैं माइनस कर देता हूँ। तो 140 इस गाने का परफेक्ट BPM है। तो आप किसी भी प्लस के आइकन पर क्लिक करके किसी भी गाने का BPM check कर सकते हैं। जैसे इस प्लस के आइकन पर क्लिक करूँगा तो अगर मुझे इस गाने का BPM का चेक करना है इस गाने का, तो सिंपली इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर इस गाने का BPM बता देगा। तो सिंपली इस गाने का BPM भी 40 है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग किसी भी गाने का BPM check कर सकते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले इस यहाँ से बाहर आएंगे। अब बाहर आने के बाद अपने FL Studio Mobile को ओपन करेंगे। तो चलिए मैंने अपने FL Studio Mobile को ओपन किया। ओपन करने के बाद से क्या करेंगे, अपने FL Studio Mobile के अंदर उस गाने को क्या करेंगे, इंस्टॉल करेंगे जिस गाने को हम लोग रिमिक्स करने वाले हैं। क्योंकि उस गाने को मैंने BPM check कर लिया, अब उसी गाने को मुझे FL Studio Mobile के अंदर लाना है। तो लाने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर एक इनपुट का ऑप्शन है सेव के नीचे, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको सिंपली यहाँ क्या थ्री लाइन पर क्लिक करना होगा और जो आपका फ़ोन का नाम होगा वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा, ठीक है। तो सिंपली उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आपके फ़ोन के अंदर जितने भी सारे फोल्डर हैं वो सारे के सारे दिखाई देंगे और जहाँ पर भी आप उस गाने को रखें वहाँ पर चले जाइए। जैसे कि मैंने अपने डाउनलोड फोल्डर के अंदर ब्राउज़र में रखा था और उस गाने को आपको क्या करना है, सिंपली सिलेक्ट कर लेना होगा। तो चलिए उस गाने को हम लोग सिलेक्ट कर लेते हैं जिस गाने को हम लोग लोड करने वाले हैं। तो दोस्तों उस गाने को हम लोगों ने खोज लिया है और ये रहा गाना, ठीक है। तो इस गाने को इंस्टॉल करने के लिए सिंपली इस गाने पर हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही हमारा जो गाना है वो FL Studio Mobile के अंदर इंस्टॉल हो जाएगा और यहाँ पर आप उस गाने को पढ़ सकते हैं कि हाँ वही गाना है। और एक बात मैं आपको बता दूं कि इस FL Studio Mobile के अंदर MP3 song और वेव फॉर्मेट का सॉन्ग होगा वही इंस्टॉल होगा, अन्यथा अगर आप दूसरे प्रकार के सॉन्ग यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे तो नहीं होगा। MP3 song आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं और वेव का जो फाइल होगा वो आप इसके अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं। तो मैं आपको कहूँगा सिंपली आप लोग MP3 गाने ही डाउनलोड करें और इंस्टॉल करें। इंस्टॉल करने के बाद आपको ये बता देगा कि हाँ ये जो आप गाने इंस्टॉल किए हैं किस फाइल के अंदर गया है। तो ये गाना यहाँ पर देख सकते हैं माई सैम्पल के अंदर बता रहा है कि ये गाना गया है। तो सिंपली ओके पर क्लिक करेंगे। ओके पर क्लिक करने के बाद से सबसे पहले प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ऑडियो क्लिप पे जाएंगे। ऑडियो क्लिप पर जाने के बाद हम माई फाइल में जाएंगे, उसके बाद से माई सैम्पल के अंदर जाएंगे और खोजेंगे कि वो गाना जो हम लोगों ने इंस्टॉल किया उस सच में यहाँ पर आया है या नहीं आया है। तो, तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये गाना रहा, ठीक है, ये वाला ये गाना यहाँ पर आ चुका है। तो सिंपली इस गाने पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ये गाना यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है।
ठीक है। तो सबसे पहले इस गाने को इंस्टॉल करने के बाद से, यहाँ पर लाने के बाद से इस गाने का जो बीपीएम है वो आप यहाँ पर सेट करना होगा। तो चलिए बीपीएम में क्लिक करेंगे और आप के गाने का जितने भी सारे जो भी बीपीएम है यहाँ से आप घुमा के चाहे यहाँ प्लस माइनस करके या दस परसेंट प्लस माइनस करके आप सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो इस गाने का जो बीपीएम था 140 था, तो चलिए यहाँ पर माइनस कर देते हैं और यहाँ पर 140 हमने यहाँ पर सेट कर दिया, ठीक है। ऑन जाने के बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे, उसके बाद से जो गाने के फालतू पार्ट्स है वो मैं काट देता हूँ, जैसे आप देख सकते हैं इसको मैं यहाँ से काट दे देता हूँ, ठीक है। अब इसका मेन जो पॉइंट आता है कि इस गाने का जो बीट है वो कैसे मैच कराना है। जैसे क्या होता है कि कोई भी आप लोग अच्छे खासे पैटर्न बना लेते हैं, लेकिन वो पैटर्न इस गाने से मैच नहीं होता है। क्यों नहीं मैच होता है मैं आपको बताता हूँ। इस गाने में इसलिए बैट किस कोई भी बीट नहीं मैच होता है कि इस गाने का जो बीट है वो सही तरीके से उस पैटर्न से मैच नहीं होता है। तो उसको मैच कराने के लिए आपको क्या करना होगा कि ये गाने जहाँ से स्टार्ट हो रहे हैं, जहाँ से हमारे फास्ट पैटर्न चल रहे हैं गाने में, वहीं से आपको मैच कराना होगा। तो चलिए सुनते हैं कहाँ से हमारे फास्ट फास्ट पैटर्न चल रहे हैं, उसके बाद से हम लोग मैच कराएंगे, ठीक है। तो यहाँ से नहीं, फास्ट पैटर्न जहाँ से चलेगा वहाँ पर चेक करेंगे। जैसे जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर फास्ट पैटर्न चल रहा है, तो इसको हमको खींच के छः नंबर ट्रैक के सामने लाना होगा, क्योंकि आगे हमारा जगह नहीं है, ठीक है, देख सकते हैं। और यहाँ से एक बार जो यहाँ से इतना जगह हमको छोड़ देना होगा, क्योंकि हम लोग इफेक्ट्स उफेक्ट्स का यूज करते हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कहाँ पर स्टार्ट हो रहा है। यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो इसको हम ले जाएंगे छः नंबर के सामने यहाँ पर, ठीक है। और इसको जूम करेंगे और यहाँ पर आपको ये छः नंबर है, इसके सामने आपको बीट उसको मैच कराना होगा। तो देख सकते हैं, इसको आप जूम करके अगर आपको सही तरीके से मैच नहीं हो रहा है तो कोने पर आपको एक मैग्नेट का ऑप्शन दिखाई देगा, उसको आपको ऑन कर लेना होगा। तो चलिए मैं ऑन कर देता हूँ, उसके बाद से आप अपने हिसाब से जैसे चाहें वैसे इसका बीट मैच करा सकते हैं, ठीक है, आगे पीछे करके। तो चलिए, तो और आगे देखते हैं कि सही तरीके से मैच हो चुका है या नहीं हुआ।
तो मेरे हिसाब से ऑन बीट मैच हो चुका है। तो जो कोने पर मैग्नेट का ऑप्शन को आप लोगों ने ऑन किया था, सिंपली उसको ऑफ कर देंगे। ऑफ करने के बाद से कुछ इस प्रकार से हो जाएगा, ठीक है। अब इस वीडियो में इस गाने का background music kaise hataye हैं वो हम लोग सीखेंगे। तो background music हटाने के लिए हम इस पर सिंपली क्लिक करेंगे गाने पे। उसके बाद से आपको इस जगह पे क्लिक करना होगा। इस जगह पे जस्ट आप क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस प्रकार से ये ओपन होगा इंटरफेस, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ऐड मॉडल पर क्लिक करके आपको यहाँ पर सबसे पहले लेबलर को लेना होगा। तो लेबलर पे क्लिक करेंगे। लेबलर को लेने के बाद आप देख सकते हैं लेबलर कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। तो लेबलर हमारा कैसे काम करता है, तो लेबलर जो होता है वो हमारा जैसे कि किसी भी गाने का जो साउंड होता है, वॉल्यूम, उसके बारे में यहाँ पर बताता है कि हाँ आपका जो गाने हैं वो कितने हाई यानी कितने ज़्यादा प्लस में जा रहे हैं या माइनस में जा रहे हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पर बताता है। और यहाँ से आप किसी भी गाने को प्लस माइनस भी कर सकते हैं, यानी उस गाने का वॉल्यूम कम कर सकते हैं और ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। तो इस सारी चीज़ें में आता है, तो इसको मैं डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ। अब आते हैं कि इस गाने का हम लोग background music kaise hataye। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि कहाँ से हमारे गाने स्टार्ट हो रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर हमारे इस गाने का बैकग्राउंड म्यूजिक मतलब बेस चालू हो रहा है पैटर्न। तो क्या करेंगे, मैं इतना सिलेक्ट कर लूँगा, ठीक है, जिसको मैं बार बार प्ले करके अपने हिसाब से इस गाने का background music हटा दूँ, ठीक है। तो सुन लिए। अब उसके बाद से यहाँ पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद से यहाँ पर प्लस के आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर हम लेंगे प्राइमा इक्यू, ठीक है, फिल्टर में नीचे जो लिखा हुआ है यहाँ पर लेने के बाद से इसको हम ले लेंगे। उसके बाद से हम लोग इसको प्ले करेंगे। इसका साउंड आप देख सकते हैं। तो सिंपली आपको डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करना है, करना है और आपको यहाँ पर नीचे लो कट 200 एच डी लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे और फिर से सुनेंगे। अब आप इसको सुनने के बाद से लगाने के बाद से आपको पता चल गया कि इस गाने का जो बेस होता है वो ख़त्म हो चुका है कुछ हद तक। और ख़त्म करने के लिए आपको फिर प्लस के आइकन पे क्लिक करना होगा और यहाँ पर लेना होगा ग्राफिक इक्यू, ठीक है। उसके बाद से इसको गिराना होगा, ठीक है। तो चलिए एक एक करके गिराएंगे। तो आप इस प्रकार से इसका background music हटा सकते हैं, ठीक है। अब आपको बता दूं, ये थोड़ा इसको गलत हो गया। अब आपको फिर से प्लस के आइकन पर क्लिक करना होगा, फिर से लेना होगा ग्राफिक इक्यू और फिर से इसको गिराने देना होगा, ठीक है। इन दोनों का बेस गिरा देना होगा। आप चलिए सुनिए।
तो इस प्रकार से आप लोग किसी भी गाने का बैकग्राउंड म्यूजिक हटा सकते हैं और ये गाना हद तक इसका बैकग्राउंड म्यूजिक हट चुका है, ठीक है। अब चलिए इसको देखते हैं कि इस गाने में अगर हम कोई पैटर्न लगाएं तो वो सही तरीके से मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। ठीक है, तो चलिए प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ एक छोटा सा मैं पैटर्न बनाकर आप लोग को दिखा देता हूँ कि सही तरीके से मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने किक लिया और जो ढोल होते हैं वो सारे ले लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने ढोल लिया, ठीक है। ढोल लेने के बाद से पहले ड्रम्स को बैठा लेता हूँ, उसके बाद से प्लस के आइकन पे जाऊँगा, किक को लग, लगा दूँगा प्ले जोन फोर स्टेप और इसको लगा दूँगा ढोल को जैसे हम लोग लगाते हैं, हुक्स को लगा देंगे, झनकार लगा देंगे। इसमें का थोड़ा वाटर ड्रॉप चेंज कर देता हूँ, इसको मैंने ले लिया। उसके बाद इस वाटर ड्रॉप को भी बैठा दूंगा कुछ इस प्रकार से, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि सच में ये बीट जो है गाने से मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है। उसके लिए इस गाने पर क्लिक करके इस गाने का थोड़ा वॉल्यूम मैं कम कर दूंगा, सिक्स पॉइंट माइनस कर दूंगा डी बी, ठीक है। आप चलिए सुन के देखते हैं। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छे तरीके से मैच कर रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप लोग गाने का बैकग्राउंड म्यूजिक हटा सकते हैं और गाने का जो बीपीएम है वो चेक कर सकते हैं और किस प्रकार से FL Studio Mobile के अंदर सॉन्ग को ऐड कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें आप लोगों ने इस वीडियो में सीख ली ही लिया होगा, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, इस चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपके मन में कोई भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।